नमस्कार ग्रीन फूड मैजिक में आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे नारियल की बर्फी जो की खाने में बहुत ही स्वाधिस्ट होती है और बहुत एजी है बहुत जल्दी बन जाती है और अगर आपको मेरी रेस्पी पसंद आए तो लाइक करें शेयर करें करें यह बिल्कुल फिरी है कोई चार्ज नहीं लगता तो चलिए शुरू करते हैं बर्फी बनाना आपके साथ शेयर करूंगे यह मैंने सूखा नारियल का पाउडर लिया है आप चाहें तो ताजी नारियल फ्रेश नारियल होता है उसको लेकर मिक्सी में पीस कर उसकी भी करते हैं सबसे पहले हम इसको हलका सा फ्राइ करेंगे क्योंकि इसका थोड़ा कच्छा पन हर जाएगा इसको थोड़ा सब लेंगे अब यह देखिए थोड़ा सा भून गया है अब इसमें हम थोड़ा सा एक कप दूट डालेंगे और यह मैंने एक कटोरी फ्रेश मलाई लिए यह भी डाल देंगे इसको जलाते रहेंगे थोड़ा मैं इसमें चार चंबस देशी गी डालूँगी एक दो तीन चार अब इसको हम चलते रहेंगे अब इसको हम चलाते रहेंगे अब ये एक कटोरी हम चीनी में डाल देंगे ये मैंने पीस ली है मिक्सी में पीस कर डालें साबुतना डालें इसमें इसको मिक्स करेंगे क्यूब生 किजब एक कि अ हिस्तुबब नालेंगे चानी पालें चासरी जदेखजज उख स्टक्ष्पणन्सी गिर मैं पुआएण तोगामूफजब गाओी शज़本पूब एक के ठके हम तोगएच हैंन्सूबटारा बालें दोचा हैं देखे थोड़ा सा ये लिक्विट फॉर्म में हो गया है अब इसको और बनाएंगे अब इसको लगातार चलाना है जो कि ये नीचे तले में ना लग जाएंगे जल जाएगा फिर चर बसूगफ जाएंगे जहाएंप ही 1T कि जाएट भुछ भुछ तल्हिए. अब देखिए टाइट फॉम में आ गया है और अब यह बर्फी के लिए बिल्कुल प्यार है हम गैस बन करेंगे और इसको ठंडा होने देंगे गैस बन करते हुआ यह हमने ट्रेली है और इसमें हम रिफाइंड या घी कुछ भी लगा सकते हैं लगा कर इसमें टीशू पेपर बिच्छा देंगे देखें यह मैंने टीशू पेपर लिया है यह बिचा दूंगी और इसको ट्रांस्वर इसमें कर देंगे अब ही बहुत गरम है थोड़ा थंडा होने देते हैं और फिर ट्रे में हम ट्रांस्वर करेंगे अब देखिए थंडा हो गया हम इसमें पल्टेंगे बढ़र मैंने जड़ सकते हैं रिदेंगे प्राबर मैंने यह सुग है इस चुछ एस चुछ कि अघपष अन्यावती न कुछ काओएंब आवड़ी जा यग्ट कैंऄां युछाल कि बत्रों आवड़ी न मुछाईंपनेड़ीजिजिजिए कि अब चाब है युछक्ड़ीजिजिजिए कि अबड़ी ऑ्लेग चिरे और देंगे झाल झाल अब हम इसको सेट करने के लिए रखेंगे देखिए जम गई है और अब हम इसको इस बटर पेपर पे निकालेंगे यह देखिए कितनी सुंदर हमारी बर्फी जमी है आप देख सकते हैं अब हम इसके पीस काटेंगे झाल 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 कितनी बड़ी अनारियल की बर्फी जमी है और कितनी सॉफ्ट है यह देखिए कितनी बड़ी अजमी है और खाने में भी बहुत सॉफ्ट है हम इनको सारुप करेंगे अबू यह देखें अब इस पर हम पिस्ता लगाएंगे झाल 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 आपको मेरी यह नारियल की बर्फी कैसी लगी आप मुझे कॉमेंट बॉक्स में जरूर लिखें बाई मिलते हैं आगे एक नई रेसिपी के साथ झाल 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 झाल